उत्पन्ना एकादशी 2019 इस दिन हुआ था एकादशी माता का जन्म वरत करने से मिलता है मोक्ष। एकादशी माता मार्गशी श्मास की कृष्ण एकादशी को प्रकट हुई थी जिसके कारण इस एकादशी का नाम उत्पन्ना एकादशी पढ़ा इसी दिन से एकादशी वरत शुरू हुआ था उत्पन्ना एकादशी वरत कथा ऐसा माना जाता है कि स्वयम श्री कृष्ण ने विश्नु जी से मदद मांगी विश्नु जी का मुर्दर्थ से युधारंब हो गया जो कई वर्षों तक चला अंत में विश्नु जी को नींद आने लगी तो वे बदरिकाश्रम में हिमवती नामक गुफा में विश्राम करने चले गये मुर्भी उनके पीछे पहुचा और सोते हुए भगवान को मारने के लिए बढ़ा तभी अंदर से एक कईया निकली और उसने मुर से युद्ध किया घमासान युद्ध के बाद कईया ने मुर का मस्तक धर से अलग कर दिया गया जब विश्णू की नींद तूटी तो उन्हें आश्चर्य हुआ कि यहा कैसे हुआ कईया ने सब विस्तार से बताया वितांत जानकर विश्णू ने कईया को वर्दान मांगने के लिए कहा कईया ने मांगा कि अगर कोई मनुष्य मेरा उबास करे तो उसके सारे पाप नाश हो जाएं और उसे विश्णू लोक मिले तब भगवान ने उसके यह को एकादशी नाम दिया और वर्दान दिया कि इस व्रत के पालन से मनुष्य बजाती के पापो का नाश होगा और उन्हें विश्णू लोक मिलेगा पद्म पुरान के अनुसार उत्पन्न ना एकादशी व्रत में भगवान विश्णू समेत दिवी एकादशी की पूजा का भी विधान है इसके अनुसार मार्ग शीर्ष कृष्ण पक्ष की दश्मी को भूजन के बाद अच्छी तरह से दातून करना चाहिए ताकि अनका अंश मुह में न रहे उत्पन्न ना एकादशी के दिन सुबै उठकर व्रत का संकल करशुद जल से सनान करना चाहिए इसके बाद धूप, दीप, नयवेद्य आदी सोलह सामगरी से भगवान श्री कृष्ण का पूजन तथा रात को दीबदान करना चाहिए उत्पन्न ना एकादशी की सारी रात भगवान का भजन कीरतन करना चाहिए श्री हरी विश्ण उसे अनजाने में हुई भूल या पाप के लिए ख्रमा मांगनी चाहिए